अब जानते हैं खबरें विस्तार से। देश व Bihar वासियों को जनप्रतिनिधियों ने दी Eid की बधाई। देश भर में आज आपसे प्रेम व भाईचारे का त्योहार Eid मनाया जा रहा है। इस बार भी पिछले साल की तरह लॉकडाउन रहने पर लोग अपने अपने घरों में ही Eid का त्योहार मना रहे हैं। वहीं मुसलमानों के सबसे बड़े त्योहार पर पीएम मोदी, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राजद प्रमुख Lalu Yadav समेत कई नेताओं ने लोगों को बधाई दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज Eid के साथ ही देशवासियों को अक्षय तृतीया और परशुराम जयंती की भी शुभकामनाएं दी हैं और देशवासियों के अच्छे स्वास्थ्य की कामना की है। वहीं Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्रदेशवासियों को Eid की शुभकामनाएं दी और कोरोना संकट से संकल्प के साथ निपटने की बात कही। दूसरी तरफ आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने भी अपने ट्वीट के माध्यम से मुस्लिम भाई बहनों को Eid की शुभकामनाएं देते हुए बेहतर स्वास्थ्य की कामना की। night curfew का उल्लंघन करने वालों पर डंडे की जगह अब वसूले जाएंगे रुपए। Bihar में कोरोना गाइडलाइंस के तहत शाम के छह बजे से सुबह के छह बजे तक night curfew लागू है। इस दौरान अगर बेवजह कोई लोग घूमते हैं तो अब उन पर डंडे नहीं बरसाए जाएंगे, बल्कि उनसे मोटा जुर्माना वसूला जाएगा और जुर्माने के तहत दो हजार रुपए ऐसे लोगों से लिए जाएंगे। दरअसल हाल ही के दिनों में पुलिस द्वारा रात में पकड़े जाने वाले लोगों की पिटाई करने और उन्हें कई तरह से प्रताड़ित करने के मामले सामने आ रहे थे। ऐसे में मिल रही शिकायतों के बाद राज्य पुलिस मुख्यालय के डीजीपी एस के सिंघल ने पुलिसकर्मियों को इस तरह की कार्रवाई न करने को लेकर हिदायत दी है। वहीं रात में सुनसान हो जाने के कारण अब पुलिस की चौकसी को सुरक्षा के मद्देनजर और भी पुख्ता किया जाएगा। शहर के सभी प्रमुख चौक चौराहों पर रात की पाली में भी पुलिस बल की तैनाती की जाएगी। इस दौरान बेवजह घूमने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। बाढ़ पूर्व तैयारियों को लेकर 26 जिलों को किया गया alert. हर वर्ष बाढ़ की विभीषिका से जूझने वाले अपने राज्य में इस वर्ष भी बाढ़ को लेकर पूर्व तैयारियां की जा रही है। इसके तहत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आदेश के बाद लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग ने जिले के अपने कार्यपालक अभियंताओं को विस्तृत दिशा निर्देश जारी किया है। इसके तहत पीएचईडी ने छब्बीस जिलों को पत्र भेजकर alert जारी किया है, जिसमें बाढ़ वाले क्षेत्रों में पेयजल, शौचालय और स्वच्छता आदि की व्यवस्था की पूरी तैयारी पहले से कर लेने को कहा गया है, ताकि तत्काल लोगों को सभी सुविधाएं उपलब्ध कराई जा सके। इसके तहत पटना, आरा, बक्सर, सारण, सीवान, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, वैशाली, पूर्वी व पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर, खगड़िया, सुपौल, मधेपुरा, सहरसा, कटिहार, पूर्णिया, अररिया, किशनगंज, मुंगेर, भागलपुर और लखीसराय में alert भेजा गया है। इसके लिए विभाग ने किसी भी कीमत पर तीस मई के पहले सारा काम पूरा करने का आदेश दिया है। बीते देर रात Pappu Yadav से मिलने DMCH पहुंची Ranjit Ranjan. जा प्रमुख Pappu Yadav की गिरफ्तारी के बाद बीते दिन उनकी तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें इलाज के लिए दरभंगा मेडिकल कॉलेज सह अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां गुरुवार देर रात उनकी पत्नी Ranjit Ranjan जानकारी मिलते ही पहुंच गई। वहीं इस दौरान Pappu Yadav से मुलाकात करने के बाद उन्होंने Bihar सरकार पर उनके पति की सेहत के साथ खिलवाड़ करने के आरोप लगाए। Ranjit Ranjan ने सरकार पर आरोप लगाया कि जिस तरह के इंतजाम में उनके पति को रखा गया है, ऐसे में यह नहीं कहा जा सकता कि वह कब संक्रमित हो जाएंगे। सरकार भी इसकी जिम्मेदारी नहीं लेगी और अगर Pappu Yadav की सेहत पर कोई बुरा असर पड़ता है तो इसकी जिम्मेदारी पूरी तरह से सरकार की होगी। वहीं मुलाकात के बाद वे वापस मधेपुरा लौट गए। फिलहाल वे Bihar में ही रहने वाले हैं।
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने गंगा में लाश मिलने की घटना पर यूपी Bihar सरकार से मांगा जवाब। Bihar के बक्सर जिले में गंगा नदी में लाश मिलने की घटना Bihar समेत देश भर में चर्चा का विषय बन चुका है। यही नहीं, उत्तर प्रदेश के भी कई जिलों के गंगा नदी से कई लाशें मिल रही हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि ये लाशें कोरोना से जान जाने वाले लोगों की हैं, जिन्हें नदी में उनके परिजनों द्वारा बहा दिया गया होगा। जिसके बाद अब राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने इस मामले में संज्ञान लिया है, जिसके तहत एनएचआरसी ने बीते दिन केंद्र के जल शक्ति मंत्रालय और यूपी व Bihar सरकार को नोटिस जारी करके गंगा नदी में पाई गई लाशों का ब्यौरा मांगा है। इसके साथ ही आयोग ने पूछा है कि इसके लिए कौन जिम्मेदार है और अधिकारियों के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई है। इस क्रम में एनएचआरसी की ओर से जारी नोटिस में कहा गया है कि अगर वो लाशें कोरोना मरीजों की नहीं थी तो भी इस तरह से नदी में लाशों का तैरना पूरे समाज के लिए शर्मनाक है। आयोग का कहना है कि संबंधित अधिकारी अपना काम करने में विफल रहे हैं, जिसकी वजह से ऐसा हुआ है। आपको बता दें कि आयोग के 2016 के नियम के मुताबिक लाशों को गंगा नदी में नहीं बहाया जा सकता है। कोरोना से जान खोने वाले आश्रितों को मिल रहा है अनुदान राशि। Bihar सरकार के आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से कोरोना से जान गंवाने वाले के परिजनों को मदद के तौर पर अनुदान की राशि दी जा रही है। इस क्रम में वैश्विक महामारी कोरोना के पहली और दूसरी लहर में जिन भी लोगों की जान गई है, उनके जिला में निबंधन होने के बाद ही अनुदान स्वरूप राशि मिलेगी। इस क्रम में पटना जिला प्रशासन के आपदा प्रबंधन से मिली जानकारी के मुताबिक केवल पटना में चार सौ तैंतीस लोगों की सूची में तीन सौ इकसठ मृतकों के परिजनों को चौवालीस लाख रुपए की अनुदान राशि दी जा चुकी है। यह राशि मुख्यमंत्री राहत कोष से मृतकों के आश्रितों को दी जा रही है। वहीं मृतकों की सूची वरीय अधिकारियों द्वारा जांच के बाद ही कोविड पोर्टल पर अपलोड किया जाता है। आपदा प्रबंधन के अपर समाहर्ता संतोष कुमार झा ने बताया कि Bihar के अन्य जिले के मरीज भी पटना में इलाज करवाते हैं। ऐसे में पटना जिला प्रशासन को अब तक मिली सूची के अनुसार इस संक्रमण से मरने वाले ज्यादातर लोग पटना जिला से बाहर के बताए जा रहे हैं। वैसे लोगों को वेरीफाई कर उनकी अनुदान राशि उनके जिले में भेजी जा रही है। लोजपा सांसद चिराग पासवान की बिगड़ी तबीयत। लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जमुई से सांसद चिराग पासवान की तबीयत बिगड़ने की खबर आई है। आपको बताते चले कि उन्होंने तीन दिन पहले ही कोरोना जैसे लक्षण दिखने पर आरटीपीसीआर टेस्ट करवाकर कोरोना की जांच करवाई थी और जांच करवाते ही वे होम आइसोलेट पर चले गए थे। हालांकि खबरों की माने तो उनकी आरटीपीसीआर रिपोर्ट नेगेटिव आई है, लेकिन तबीयत में गड़बड़ी होने की वजह से वे दिल्ली में होम आइसोलेट किए गए हैं। इस बात की जानकारी Bihar लोजपा प्रदेश मीडिया प्रभारी सह प्रवक्ता कृष्णा सिंह कल्लू ने गुरुवार को इसकी जानकारी दी। कृष्णा सिंह ने कहा कि चिराग पासवान पिछले कई दिनों से बीमार थे। इस बारे में खबर आने के बाद से ही पार्टी से जुड़े नेताओं व कार्यकर्ताओं ने उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना की। राज्य में मनरेगा से आर्थिक सहायता मिलने से हो रहा है लाभ। कोरोना काल में बाहर से Bihar को लौटे कई लोगों के सामने आर्थिक संकट उत्पन्न हो गया है, जिसके लिए सरकार ने ऐसे ग्रामीणों को मनरेगा योजना में बड़े पैमाने पर रोजगार उपलब्ध कराने के लिए सभी जिलों को आदेश जारी किया है। इसके तहत Bihar के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने नालंदा में एक कार्यक्रम में मनरेगा पर विस्तार से चर्चा करते हुए कई बातें कही। मंत्री श्रवण कुमार ने बताया कि इसके तहत प्रतिदिन औसतन अट्ठाईस से तीस हजार मजदूर मनरेगा योजना में काम कर रहे हैं। वहीं उन्होंने बताया कि कोरोना काल में विभाग से अधिक से अधिक योजनाओं का क्रियान्वयन कर मनरेगा में काम करने के इच्छुक सभी लोगों को रोजगार दिया जाएगा। विभागीय स्तर से कोरोना से बचाव हेतु कार्यस्थल पर सभी आवश्यक उपाय एवं मजदूरों को टीकाकरण के लिए प्रोत्साहित भी किया जा रहा है। पटना के एक और अस्पताल से आया ऑक्सीजन की कालाबाजारी का मामला। कोरोना काल में एक तरफ कई डॉक्टर मसीहा बनकर लोगों को ठीक करने में ईमानदारी से लगे हैं, तो कहीं वही ऐसे भी हैं जो इस आपदा को अपने आर्थिक अवसर में बदलना चाह रहे हैं और अपने पेशे से बेईमानी कर रहे हैं। इसके तहत कुछ दिन पहले ही ईओयू ने गांधी मैदान के पास संचालित रेनबो अस्पताल के निदेशक को रेमडेसिविर की कालाबाजारी करते हुए गिरफ्तार किया था। वहीं अब पटना के एक और प्राइवेट अस्पताल में आपदा में ईओयू ने छापेमारी करते हुए निदेशक के ऑक्सीजन सिलेंडर की कालाबाजारी करते हुए गिरफ्तार किया है। इस क्रम में डीएसपी रजनीश कुमार और डीएसपी भास्कर के नेतृत्व में ईओयू के एक विशेष टीम ने शास्त्री नगर में संचालित यूनिक अस्पताल के निदेशक डॉक्टर अबुल वफा को ऑक्सीजन सिलेंडर की कालाबाजारी करते हुए पकड़ा गया। ईओयू के अनुसार अस्पताल का डायरेक्टर एक सिलेंडर पचास हजार रुपए में बेच रहा था और वह इस रैकेट का मुख्य अभियुक्त भी है। फिलहाल मामले की पूरी जांच की जा रही है। सूबे Bihar को अमेरिका से मिली एक सौ चौरासी ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर। वैश्विक आपदा कोरोना से जंग लड़ने के लिए Bihar को देश के साथ ही विदेशों से भी मदद मिलने लगी है। इसके तहत गुरुवार को अमेरिका की कम्युनिटी पार्टनर्स इंटरनेशनल संस्था तथा भारत की टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल द्वारा स्थापित संस्था नव्या के सहयोग से एक सौ चौरासी ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर पटना भेजे गए हैं और इन्हें Bihar फाउंडेशन के माध्यम से मिले स्वास्थ्य विभाग के हवाले कर दिया गया है। यह फाउंडेशन Bihar सरकार द्वारा नोडल संस्था के रूप में बनाया गया है, जो कि विदेशों से मिलने वाली राहत सामग्री के लिए दूतावासों से संपर्क करती है। इसके तहत फिलहाल इन्हें फतुहा के वेयर हाउस में रखा गया है, जिसके बाद तेईस कॉन्सेंट्रेटर कंकड़बाग स्थित सवेरा हॉस्पिटल को, जबकि उनहत्तर होमी भाभा हॉस्पिटल एवं कैंसर रिसर्च सेंटर मुजफ्फरपुर को तथा बिरानवे ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर सदर अस्पताल एवं प्राथमिक चिकित्सा केंद्रों को दिए जाएंगे। बता दें कि कोरोना के मॉडरेट श्रेणी के लोगों के लिए यह कॉन्सेंट्रेटर बहुत लाभप्रद है। यह डिवाइस कमरे से हवा को खींचकर उससे छिहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन के बाहर करके छियानवे प्रतिशत ऑक्सीजन बना देता है। भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह पंजाबी गानों में मचाएंगे धमाल। भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार पवन सिंह का जलवा Bihar के साथ ही पंजाब फिल्म इंडस्ट्री में भी गूंजने वाला है। एक और जहां उनके गानों को भी यूट्यूब पर खूब पसंद किया जाता है, वहीं अब पवन सिंह के फैंस के लिए एक नई खुशखबरी है। खबरों की माने तो वह जल्द ही पंजाबी गाने गाते नजर आएंगे। हालांकि पवन सिंह ने यह नहीं बताया कि गाना कब और किस सिंगर के साथ आएगा, लेकिन फैंस को इंतजार रखने को कहा है। वहीं खबर यह भी है कि पायल देव के साथ दोबारा हिंदी गाने में नजर आ सकते हैं। इसका खुलासा खुद मशहूर सिंगर पायल देव ने एक इंटरव्यू में किया है। डिप्टी सीएम ने बीजेपी नेताओं को दिया जरूरतमंदों की सेवा करने का निर्देश। Bihar के उप मुख्यमंत्री व भाजपा नेता तारकिशोर प्रसाद ने कोरोना काल में पीड़ितों की सहायता के बाबत कटिहार के भाजपा विधायक जिलाध्यक्ष समेत भाजपा नेताओं के साथ वर्चुअल बैठक की, जिसमें उन्होंने जिले में कोरोना संक्रमण की स्थिति से निपटने में कार्यकर्ताओं की भूमिका पर चर्चा की। इस क्रम में डिप्टी सीएम ने पार्टी कार्यकर्ताओं से अपने इलाके में जागरूकता अभियान चलाने के साथ ही अपने इलाके के डॉक्टरों की लिस्ट सोशल मीडिया पर सार्वजनिक करने को कहा, जिससे कि लोग फोन के जरिए चिकित्सीय सलाह ले सके। इसके अलावा कोरोना से संबंधित आयुर्वेदिक दवा का किट बनाकर भी बांटने को लेकर सलाह दी गई। डिप्टी सीएम ने कहा कि राज्य भर में oxygen cylinder, concentrator, BiPAP machine सहित अन्य आवश्यक उपकरणों एवं दवाओं की उपलब्धता सुनिश्चित कराने की दिशा में काम किया जा रहा है और कटिहार में साथ ही अतिरिक्त सात बायोपेप मशीन भेजी गई है, जिसके बाद जिले को अब कुल बारह बायोपेप मशीन उपलब्ध होने के साथ ही चार वेंटिलेटर को भी क्रियाशील किया गया है। पीएम मोदी ने किसान सम्मान निधि योजना की आठवीं किस्त की जारी। प्रधानमंत्री मोदी ने देश में किसानों के लिए चलाई गई योजना किसान सम्मान निधि की आठवीं किस्त को जारी कर दिया है। आज सुबह वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उन्होंने योजना के तहत वित्तीय लाभ की आठवीं किस्त को जारी किया। इसके तहत साढ़े नौ करोड़ से ज्यादा किसानों के खाते में उन्नीस हजार करोड़ रुपए डाले गए हैं। वहीं इस वर्चुअली कार्यक्रम में पीएम ने लाभार्थियों से संवाद भी किया। मालूम हो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में किसानों के हालात में सुधार लाने के लिए किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत की थी, जिसकी आठवीं किस्त का भुगतान आज हो गया है। इस योजना के अंतर्गत कुछ अपवादों को छोड़कर जोत वाले किसान परिवारों को छह हजार रुपये की सालाना सहायता प्रदान की जाती है। इस योजना के तहत हर चार महीने पर दो हजार दो हजार रुपये की तीन किस्त दी जाती है। यह धनराशि डीबीटी के माध्यम से लाभार्थियों के बैंक खातों में सीधे जमा कराई जाती है। पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर आईपीएल में आ सकते हैं नजर। पाकिस्तान क्रिकेट को अलविदा कह चुके पूर्व तेज गेंदबाज मोहम्मद आमिर आईपीएल में खेलते नजर आ सकते हैं। दरअसल विवादों की वजह से पिछले साल दिसंबर में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने वाले आमिर ने ब्रिटिश नागरिकता के लिए अर्जी दी है और अब वे पाकिस्तान क्रिकेट छोड़ने के बाद विदेशी लीग में खेल रहे हैं। ऐसे में अगर उनको ब्रिटिश नागरिकता मिल जाती है तो आईपीएल में खेलने का उनका रास्ता साफ हो सकता है। गौरतलब है कि पाकिस्तान के खिलाड़ियों के इस टूर्नामेंट में खेलने पर पाबंदी है। यह फैसला पाकिस्तान के साथ रिश्ते खराब होने की वजह से बीसीसीआई ने किया था, लेकिन ब्रिटिश नागरिकता के लिए अर्जी देने वाले पाकिस्तानी क्रिकेट को अलविदा कह चुके पूर्व तेज गेंदबाज मोहम्मद आमिर आईपीएल में खेलते नजर आ सकते हैं। देश भर में चौबीस घंटे में कम मामले आने से मिली थोड़ी राहत। देश भर में औसतन रोज साढ़े तीन लाख कोरोना केस दर्ज किए जा रहे हैं। वहीं स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते चौबीस घंटे में कोरोना के तीन लाख तैंतालीस हजार एक सौ चौवालीस नए मामलों की पुष्टि हुई है। वहीं तीन लाख चौवालीस हजार सात सौ छिहत्तर लोग संक्रमण से ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद कुल एक्टिव केस देश भर में सैंतीस लाख चार हजार आठ सौ तिरानवे हो गई है। वहीं अगर बात हम अपने Bihar की करें तो Bihar में बीते दिन के बीते चौबीस घंटे में कुल सात हजार सात सौ बावन नए कोरोना केस आए हैं। वहीं इस दौरान कुल ग्यारह हजार आठ लोग ठीक भी हुए हैं, जिसके बाद Bihar में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या छियानवे हजार दो सौ सतहत्तर हो चुकी है। वहीं अच्छी खबर यह है कि Bihar में मामले कम आ रहे हैं और रिकवरी रेट बढ़े हैं, जो कि बढ़कर चौरासी दशमलव एक पाँच फीसदी हो चुका है। तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार Bihar में बाढ़ से निपटने की सरकारी तैयारी आपके आसपास के क्षेत्रों में हो रही है या नहीं? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और Bihar से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।